Hi friends, today I am going to show how to make 3D toolpath for door on wood material. तो आज मैं दिखाऊंगा कि वुडन मटेरियल के ऊपर हम डोर का toolpath कैसे बनाते हैं। फर्स्ट हमें एक लाइन ड्रॉ करना पड़ेगा। उसके लिए हम क्या करेंगे, first we have to draw one outline. So we go to this create vector boundary from relief option and selected relief layer, then select on this option minimum height we put 1 mm, then create boundary. इसके बाद क्या करेंगे, बाहर क्लिक करेंगे और ये वाला लाइन सिलेक्ट कर लेंगे। फिर toolpath में जाएंगे, जाने के बाद ये ऑप्शन में जाके select inside, finish depth select 0.5, machine subject we will take 30 mm, then profiling tool 6 mm end mill, edit option, step down 0.5, okay select. उसके बाद सेटअप में जाके जैसा है आपका मटेरियल इधर लिख देंगे, then select this option and select this option, then okay. Now press here close. इसके बाद क्या करेंगे, जेड रफिंग करेंगे। तो हमें देखना पड़ेगा कि ये जो 3D है इसका डेप्थ कितना है। तो असाइन में जाके we can check the value of the 3D depth. Here we can see 12 mm. So go to toolpath option again. तो हमने देखा कि मटेरियल का डेप्थ है 12 mm. So here we will use the Z level roughing, the second toolpath. Here we select the selected vector option. Now select roughing tool 6 mm end mill. We should put here step down 4 mm. इधर हम 4 mm इसलिए दे रहे हैं, 12 mm का हमारा 3D है तो 4 4 8 mm हम जेड रफिंग कर लेंगे, बाकी 4 mm बचा रहेगा, उसको हम हमारा बॉल नोज से फिनिश करेंगे। ओके, now.
अभी हम 3d toolpath बनाएंगे। So press here machine relief, then selected vector, then select. मैं इधर पाँच एम एम बॉल नोज सिलेक्ट करूंगा। Go to edit option, step down 0.6, here spindle speed, okay, select, now press here. Now we will check the simulation. Just disable both lines. First select this one, okay, then select this one and press here. तो एक एक करके हम सिलेक्ट करके ऐसे प्रेस करके सिमुलेशन देख लेंगे। जेड रैपिंग में ऐसा जेड रैपिंग होगा, मटेरियल इस तरह का दिखेगा। और ये जो सिमुलेशन मैं दिखा रहा हूँ ये खाली वुड के ऊपर ही आप प्रयोग करेंगे, मेटल या स्टोन के ऊपर नहीं। फिर ये वाला सिलेक्ट करके 3D का सिमुलेशन देख लीजिए। हमने पाँच एम एम बॉल नोज से फिनिशिंग दी है। तो आप देख सकते हैं पाँच एम एम बॉल नोज से हम इसका फिनिशिंग कर दिया। तो इस तरह से आपको टूल पाथ बना के कटिंग करना है। इससे क्या होगा, इससे मशीन के ऊपर भी प्रेशर नहीं पड़ेगा और बीट कभी टूटेगा भी नहीं। Thank you friends, best of luck.